हेलो बच्चों, बॉटनी की पिछली कक्षा में हमने Ectocarpus स्टार्ट किया था। जनरा Ectocarpus का हमने वेजिटेटिव स्ट्रक्चर जाना और हमने उसके एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में बात की। आज हम जो बात करेंगे वो उसके सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात करेंगे। उससे पहले मैं पिछले लेक्चर का थोड़ा सा सार बता देती हूँ। हमने देखा या हमने पढ़ा था कि Ectocarpus में जो एसेक्सुअल जनन है वो जूस्पोर्स के द्वारा होता है, चल बीजाणुओं के द्वारा होता है जो बीजाणुधानियों में बनते हैं। और इसमें दो प्रकार की बीजाणुधानी बनती हैं, यूनिलोक्यूलर और प्लूरिलोक्यूलर। अगर आपको थोड़ा याद है तो हम बात करें, यूनिलोक्यूलर में एक कोष्ठीय स्पोरेंजिया है जिसमें चैम्बर्स नहीं होते और इसमें टू एन जो है जूस्पोर्स बनते हैं जो कि जर्मिनेट होकर टू एन थैलस बनाते हैं। और प्लूरिलोक्यूलर में हमने देखा था कि इसका जो स्पोरेंजिया है वो बहुकोष्ठीय होता है, बहु यानी इसमें कई सारे कोष्टक होते हैं और प्रत्येक कोष्टक से एक जूस्पोर डेवलप होता है। और ये जो जूस्पोर है वो हैप्लॉइड होता है, यानी जो इससे जो बनेगा वो सॉरी जो इससे बनेगा वो डिप्लॉइड यानी टू एन थैलस ही बनेगा और जो यूनिलोक्यूलर से बनता है वो एन या गैमेटोफाइट बनता है। आज हम जो है और एक बात और, जो एक कोष्ठीय बीजाणुधानियों में जो जूस्पोर विकसित होते हैं वो हैप्लॉइड होते हैं, हमें मालूम है। और जो Ectocarpus है उसके बीजाणुद्भिद थैलस यानी जो उसका मेन थैलस है वो टू एन होता है। तो इसमें एक व बहुकोष्ठीय दोनों प्रकार की बीजाणुधानियाँ धारण करने की क्षमता होती है, यानी इस पे ही दोनों बीजाणुधानियाँ बन सकती हैं। हो सकता है ये एक ही थैलस पे हो और हो सकता है ये अलग-अलग थैलस पर विकसित हों। अब हम बात करते हैं इसके सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की। जो Ectocarpus है उसकी अधिकांश जातियाँ जो है वो एनाइसोगेमस या असमयुग्मकी होती हैं। जो असमयुग्मता है वो फिजियोलॉजिकल हो सकती है, यानी शरीर क्रियात्मक प्रकार की हो सकती है, यानी आंतरिक जो है उसमें अंतर हो, वो पाई जाती है ए या ई सिलिक्यूलोसस यानी Ectocarpus सिलिक्यूलोसस स्पीशीज़ में। जो असमयुग्मता है वो बाह्य आकार की यानी मॉर्फोलॉजिकल भी पाई जा सकती है, जो कि पाई जाती है ई सेकेंडस यानी Ectocarpus सेकेंडस नाम की प्रजाति में। अब हम बात करते हैं इसके गैमेटेंजिया और गैमेट्स की। जो युग्मकों का निर्माण है वो बहुकोष्ठीय युग्मकधानियों में होता है। जो हमने बात करी थी जूस्पोरेंजिया, जो कि प्लूरिलोक्यूलर, तो उन्हीं में ही जो है वो गैमेटेंजिया का निर्माण होता है। प्लूरिलोक्यूलर गैमेटेंजिया का विकास जो है प्लूरिलोक्यूलर स्पोरेंजिया के समान ही होता है। जो गैमेटेंजिया है वो अगुणित थैलस में बनती हैं और बीजाणुधानियाँ जो हैं वो द्विगुणित थैलस में बनती हैं। बच्चों, यहाँ पर अंतर जो है वो ये है कि जो प्लूरिलोक्यूलर गैमेटेंजिया है, ध्यान दें, स्पोरेंजिया अलग होता है, गैमेटेंजिया अलग होता है। तो प्लूरिलोक्यूलर गैमेटेंजिया का विकास जो है वो प्लूरिलोक्यूलर स्पोरेंजिया की भांति ही होता है और गैमेटेंजिया जो हैं वो अगुणित होते हैं और जो स्पोरेंजिया होती हैं वो द्विगुणित होती हैं। गैमेट्स मीन हैप्लॉइड। तो जो गैमेटेंजिया है वे अवरंत अथवा सूक्ष्म वृंत युक्त हो सकते हैं और स्पोरेंजियम की ही भांति गैमेटेंजिया में भी प्रत्येक खंड में एक केंद्र की जीवद्रव्यक कायांतरित होकर एक द्विकशाभिक युग्मक बनाता है, जो कि कैसा होगा, एन होगा, हैप्लॉइड होगा। अब हम बात करते हैं इसके फर्टिलाइजेशन की। अगर हम इसके गैमेट्स देखें तो ये इस तरह से गैमेट्स हैं। तो ये जो है एनाइसोगेमस प्रकार के हो सकते हैं, यानी दो असमान जो हैं गैमेट्स होते हैं। कुछ गैमेट्स काम करते हैं मेल की भांति और कुछ काम करते हैं फीमेल की भांति। तो ये जो है वो फीमेल गैमेट के तौर पे काम कर रहा है और ये कई सारे जो गैमेट्स हैं वो मेल गैमेट्स के तौर पे काम करते हैं। तो जो फर्टिलाइजेशन की टेक्निक है या जो फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस है वो समयुग्म की जातियों में संलयित होने वाले युग्मक आकारिकी व शरीर क्रियात्मक रूप से समान होते हैं। इनमें एक ही थैलस की दो विभिन्न युग्मक धानियों अथवा एक ही युग्मक धानी में विकसित दो युग्मक संलयित हो सकते हैं। जो किंतु असमयुग्मकी यानी एनाइसोगेमस में दो भिन्न प्रभेद के तंतु में विकसित युग्मक संलयित होते हैं। तो यानी जो समयुग्म की स्पीशीज़ हैं उसमें संलयित होने वाले युग्मक आकारिकी और शारीरिक रूप से समान होता है, जैसे कि हमको इस चित्र में दिखाई दे रहा है। किंतु असमयुग्मक में दो विभिन्न प्रभेद के तंतुओं में विकसित युग्मक संलयित हो सकते हैं। ये जो चित्र है ये दर्शा रहा है, ये पैसिव फीमेल गैमेट है और ये असंख्य मेल गैमेट हैं जो इसमें इससे फर्टिलाइज होने की कोशिश कर रहे हैं। तो जो इस तरह का स्ट्रक्चर बनता है वो कहलाता है क्लम्प फॉर्मेशन, यानी कि एक फीमेल न्यूक्लियस से कई सारे मेल न्यूक्लियस इसके आके यहाँ फ्लैजिला के थ्रू अटैच हो जाते हैं और यह कहलाता है क्लम्प फॉर्मेशन। तो ई सिलिक्यूसस ई सिलिकुलोसस यानी जो स्पीशीज़ है उसमें नर युग्मक सक्रिय होते हैं और ये जो चित्र में डायग्राम बता रखा है वो इसी का है, Ectocarpus सिलिकुलोसस का। इसमें ये नर युग्मक जो है वो सक्रिय होते हैं, स्त्री युग्मक जो है वो कम सक्रिय होता है और एक स्त्री युग्मक के चारों ओर नर युग्मक एकत्र हो जाते हैं और कुछ समय बाद नर युग्मक की फ्लैजिला संकुचित हो, हो जाती है, जिससे नर व स्त्री युग्मक दोनों संपर्क में आकर आपस में संयोजित या संलयित हो जाते हैं। जो शेष नर युग्मक हैं वो डीजनरेट हो जाएंगे, यानी कि वो ख़त्म हो जाएंगे और ये पृथक होकर स्वतंत्रता पूर्वक तैरने लग जाते हैं, यानी ये यहाँ से हट जाएंगे और फ्रीली ये स्विम करने लग जाएंगे। और यह जो स्ट्रक्चर बनता है या यह जो फिनोमिना होता है वो कहलाता है क्लम्प फॉर्मेशन, यानी पूंजी भवन। तो पूंजी भवन यानी कि जब एक पैसिव गैमेट जो कि फीमेल के तौर पे काम करता है उसके चारों ओर कई असंख्य एक्टिव मेल गैमेट अटैच हो जाएं फ्लैजिला के द्वारा, तो ये जो स्ट्रक्चर बनता है वो क्लम्प फॉर्मेशन या पूंजी भवन कहलाता है। तो संलयन के बाद अब आती है बारी जर्मिनेशन की। तो निषेचन के तुरंत पश्चात अंकुरण हो जाता है और ये जो युग्मनज है, यानी इस चित्र में देखिए, ये फर्टिलाइजेशन के उपरांत ये जो है fusion of male gamete and fusion of female gamete, और ये दोनों न्यूक्लियाई का फ्यूजन हुआ और ये जो है ये है जाइगोट, यानी कि टू वन स्ट्रक्चर जो है वो जाइगोट बन गया। अब इसका जर्मिनेशन जब होता है तो इसका तुरंत निषेच अंकुरण हो जाता है निषेचन के पश्चात, और इसमें समसूत्री विभाजन होते हैं और इससे बनने वाला जो थैलस है वो हमेशा द्विगुणित होता है। तो इस थैलस में यूनिलोक्यूलर व प्लूरिलोक्यूलर स्पोरेंजिया विकसित होते हैं। अब हम इसके साथ ही जो इसका सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है वो यहीं ख़त्म होता है। एक बार हम पुनः इसकी अगर बात करें तो जो गैमेट्स बनते हैं वो प्लूरिलोक्यूलर स्पोरेंजिया की ही भांति बनते हैं। अंतर ये है कि स्पोरेंजिया में जो बनते हैं स्पोर्स वो डिप्लॉयड होते हैं और प्लूरिलोक्यूलर गैमेटेंजिया में जो गैमेट्स बनते हैं वो हैप्लॉइड होते हैं। अब हम बात करते हैं इसके पीढ़ी एकांतरण की। यहाँ देखिए इसकी लाइफ साइकिल, जो एक्टोकार्पस का मेन थैलस है वो स्पोरोफाइट या टू एन होता है। अब इस टू एन थैलस में यूनिलोकुलर स्पोरेंजिया भी बन सकते हैं और प्लूरिलोकुलर स्पोरेंजिया भी बन सकते हैं। अब प्लूरिलोकुलर स्पोरेंजिया में जो है हमने बात करी थी कि मियोसिस होगा और मियोसिस के बाद, सॉरी, यूनिलोकुलर स्पोरेंजिया में मियोसिस होगा और मियोसिस के बाद जो जूस्पोर्स बनेंगे वो हैप्लॉइड बनेंगे, यानी एन बनेंगे। और इससे जो जर्मिनेशन, जूस्पोर का जर्मिनेशन से जो थैलस बनेगा वो एक्टोकार्पस गैमेटोफिटिक थैलस बनेगा। अब ये जो गैमेटोफिटिक थैलस है इसमें प्लूरिलोकुलर स्पोरेंजिया की भांति ही गैमेटेंजिया बनते हैं, जिसमें मेल गैमेट और फीमेल गैमेट दोनों अलग-अलग या एक ही थैलस से बनेंगे और इन दोनों के फ्यूजन से ये जाइगोट बनेगा और जाइगोट से फिर ये इसका जर्मिनेशन होके पुनः स्पोरोफिटिक थैलस प्राप्त हो जाएगा। तो इस तरह से ये इसकी लाइफ साइकिल थी। एक्टोकार्पस का टू एन, इसमें इस थैलस में यूनिलोकुलर स्पोरेंजिया भी बनते हैं। हमने जैसे बात करी थी इस थैलस में, तो इस तरह से ये यूनिलोकुलर और इस तरह से ये जो लंबे बने थे वो प्लूरिलोकुलर। तो प्लूरिलोकुलर जो है वो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में इस तरह से ये टू एन और इसमें माइटोटिक डिवीजन और वापस पुनः टू एन जूस्पोर और जर्मिनेट करके ये पुनः टू एन थैलस। तो प्लूरिलोकुलर स्पोरेंजिया जो है वो टू एन या डिप्लॉयड स्पोरोफाइट ही बनाएगा। अब इसमें जो यूनिलोकुलर बना उसमें मियोसिस के पश्चात जूस्पोर जो कि हैप्लॉइड बने और ये गैमेटोफाइट डेवलप हुआ, इसमें गैमेट्स बने, मेल और फीमेल गैमेट, इनका फ्यूजन हुआ और पुनः जाइगोट और जाइगोट से फिर इसका जर्मिनेशन से डिप्लॉयड थैलस बना। तो इस तरह से इसका जो जीवन चक्र है एक्टोकार्पस का वो चलता रहता है। जो एक कोष्ठ की बीजाणुधानी है उसमें विकसित, हम इसकी अगर बात करें अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन की, तो एक्टोकार्पस के जो लैंगिक थैलस होते हैं वो अगुणित होते हैं। इनमें केवल ये, इसकी बात करें हम, इसकी बात कर रहे हैं, इसमें केवल बहुकोष्ठीय युग्मकधानियों का निर्माण होता है। सम अथवा असम युग्मों के संयोजन से निर्मित जो है युग्मनज में अंकुरण से समसूत्री विभाजन होते हैं, अतः इसके अंकुरण से द्विगुणित बीजाणुद्भिद ही बनता है। इस थैलस में एक कोष्ठीय अथवा बहुकोष्ठीय यानी ये प्लूरिलोकुलर और ये यूनिलोकुलर दोनों प्रकार के बीजाणुधानियाँ बनती हैं और इनमें विकसित चल बीजाणु अलैंगिक विधि से प्रवर्धन करते हैं। जो बहुकोष्ठीय बीजाणुधानी में विकसित चल बीजाणु जो होते हैं वो द्विगुणित होते हैं तथा इनके अंकुरण से पुनः डिप्लॉयड थैलस बनता है। तो इसके विपरीत जो एक कोष्ठीय बीजाणुधानी में विकसित जो चल बीजाणु बनते हैं वो अगुणित होते हैं और जो गैमेटोफाइट बनाता है।
तो जो Ectocarpus की युग्मोद्भिद तथा बीजाणुद्भिद जो दोनों पीढ़ियां हैं आकारिकी रूप से समान होती हैं, अतः इस प्रकार के जीवन चक्र को हम आइसोमॉर्फिक अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन कहते हैं। समाकृतिक या आइसोमॉर्फिक अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन कहलाती है, क्योंकि दिखने में ये दोनों समान होते हैं, गैमेटोफाइट थैलस और स्पोरोफाइटिक थैलस। तो बच्चों, Ectocarpus जो है उसको हम आज यहीं समाप्त करते हैं। अगले टर्न पे हम इसका जो एल्गी का लास्ट वर्ग है रोडोफाइसी डिवीजन रोडोफाइटा का है, उसका हम जनरल करेक्टर्स की स्टडी करेंगे और उसके बाद जो इसका जनरा है पॉलीसाइफोनिया, हम उसका भी अध्ययन करेंगे। धन्यवाद।